नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है और उस ज्योतिष ज्ञान की सीरीज में मैं astrology बिल्कुल स्टार्टिंग से लेके और एंड तक, हालांकि एंड तो astrology का हो ही नहीं सकता, आप कितने जन्म लगे रहिए, लेकिन फिर भी एडवांस astrology पूरी पढ़ाऊंगा। और मुझे आशा है कि अगर आप पूरी क्लास देखेंगे तो एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन सकेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। तो ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं आगे चलता हूं और आज मैं बताऊंगा कि मीन लगन वाले जो जातक हैं, जिनका मीन लगन होता है या मीन राशि होती है, उनका स्वभाव कैसा होता है, उनकी क्या लोअर स्ट्रेंथ होती है, क्या उनकी हायर स्ट्रेंथ होती है, वो सब चीजें मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको इसके अंदर आइडिया रहे। अब ये जो बताने से पहले मैं थोड़ा सा आपको ये प्रेजेंटेशन लगाना चाहता हूं आपके सामने, जिससे कि आप पूरा देख सकें, उसको समझ सकें चीजों को ठीक से। और ये प्रेजेंटेशन है इसके पीछे मीन लगन वाले के लिए, तो ये मीन लगन वाला आपको मैं बताऊंगा आज कि मीन लगन वाले लोग कैसे होते हैं। देखिए, हर ग्रह को दो दो राशियां दी गई हैं, ये तो हमने आपको बताया है। इसी प्रकार मीन लगन का स्वामी, मीन लगन का स्वामी या मीन राशि का स्वामी जो होता है वो गुरु होता है। गुरु के पास भी दो राशि हैं, एक तो मीन है और दूसरी धनु है। तो धनु और मीन दो राशि हैं, तो बृहस्पति इनका लॉर्ड होता है मीन राशि वालों का। सिंबल क्या होता है कि दो मछलियां हैं, दोनों आगे पीछे हो रही हैं, मतलब एक के पैर एक तरफ है तो दूसरे का सर उस तरफ है। इस तरह से दो मछलियां हैं आपस में, इनका दो फिशेस दिखाई गई हैं, इनको मीन राशि बोलते हैं। इनका जो आइडियल मैच साइन है, यानी इनसे जिन लोगों की बहुत अच्छी वेवलेंथ मैच करती है या जो लोगों से बड़ा अच्छा इनकी मित्रता हो सकती है, वो वर्गो और कैंसर वाले, यानी कन्या और कर्क राशि वाले जो लोग हैं, उनके साथ इनकी अच्छी पड़ती है और अच्छी वेवलेंथ मैच करती है। लकी परफ्यूम बाकी लोगों की तरह इनके लिए भी एक बहुत लकी परफ्यूम होता है, अगर वो लगाएं तो बड़े कूल एंड काम महसूस करते हैं, अपने को एनर्जेटिक महसूस करते हैं। एम्बर ग्रिस के नाम से आता है, गूगल पे इसको चेक कर सकते हैं, A M B E R G R I S, ambergris. तो इस परफ्यूम को वो लोग चेक करें जिनकी मीन लगन है या मीन राशि है, और इस परफ्यूम को वो लगाएं तो बहुत फायदा इनको मिलेगा। लकी नंबर इनका एक चार तीन नौ है, ये इनके लकी नंबर्स हैं। संडे, ट्यूसडे और थर्सडे ये इनके लिए अच्छे दिन हैं, यानी इन दिनों में अगर ये कोई काम स्टार्ट करते हैं, रविवार को, मंगलवार को या बृहस्पतिवार को, तो इन्हें काम सफल होने की पूर्ण आशा होती है। लकी जैम, जैम क्या होता है लकी इनका, उसके लिए पुखराज सोने की अंगूठी पहनते हैं फर्स्ट फिंगर में, ये इनके लिए बहुत अच्छा होता है। Lucky colour red, yellow, rose, orange, ये इनके लिए लकी कलर होते हैं। लेकिन इनको ब्लू अवॉइड करना चाहिए, नीला रंग इनको नहीं पहनना चाहिए इन राशि वाले लोगों को या इस लगन वाले रोशों को। अगर इन्हें व्रत रखना है तो इनके लिए बृहस्पतिवार का दिन बहुत अच्छा होता है, गुरुवार के दिन ये फास्ट रख सकते हैं।
बारह नंबर लगन की कुंडली है, देखिए ये बारह नंबर यहाँ दिया हुआ है। ऐसे व्यक्ति की दृष्टि बहुत सुंदर होती है, ये लोग बहुत विद्वान होते हैं, कृतज्ञ होते हैं, भाग्यवान होते हैं। अच्छा, चल राशि है, हमने बताया था आपको अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल, चार तरह की राशि होती हैं। तो ये चार, आठ और बारह, यानी कर्क, वृश्चिक और मीन, ये जल राशि कहलाती हैं। तो ऐसे लोग थोड़े भावुक होते हैं, जल्दी हट कर जाते हैं। इन लोगों की जो इमोशनल क्वोशेंट है वो थोड़ा हाई होता है, और इनके साथ बात करते हुए या इनसे कुछ कहते हुए, मजाक करने से पहले इनके साथ थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, अदरवाइज ये बुरा मान जाते हैं। ड्यूअल साइन है, ड्यूअल साइन मीन्स कि द्विस्वभाव राशि है, तीन तरह की राशियां होती हैं, मैंने आपको बताया चर, स्थिर और द्विस्वभाव। तो द्विस्वभाव राशि होने से ऐसे लोग थोड़े डबल माइंडेड हो जाते हैं कि यार काम को ऐसे करूं या वैसे करूं, डिसीजन लेने में थोड़ी देर कर देते हैं, लेकिन डिसीजन लेते बहुत अच्छा है, उसमें भी कोई डाउट नहीं है, क्योंकि सोच समझ के डिसीजन लेते हैं, ये तो खास बात होती है इनमें। लेकिन ड्यूअल साइन होने से मतलब थोड़ा डिसीजन में डिले भी कर लेते हैं, और कई बार इस चक्कर में चीजें इनके हाथ से निकल भी जाती हैं। तो द्विस्वभाव राशि है। नॉर्थ डायरेक्शन, इन लोगों के लिए नॉर्थ डायरेक्शन जो है बहुत अच्छी होती है, उत्तर दिशा। इस दिशा में अगर ये कोई यात्रा करें या इस दिशा में कोई कार्य करें तो उनको सफलता प्राप्त होती है। फीमेल राशि है मीन राशि। आपको मालूम है कि जितनी भी और ऑड राशियां हैं, एक, तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह, ये सब फीमेल राशि हैं। जितनी इवन सॉरी मेल राशि हैं और जितनी इवन राशि है, दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, वो सारी फीमेल राशि। फीमेल राशि वाले लोग जो है थोड़ा, अगर राशि फीमेल होगी तो उस केस में कह सकते हैं कि भाई थोड़ा सॉफ्ट होगा, सॉफ्ट स्पोकन होगा। तो ऐसे लोग थोड़े सॉफ्ट स्पोकन होते हैं और स्त्रीउचित व्यवहार जो होता है थोड़ा सा उस तरह से करते हैं। स्त्रीउचित व्यवहार का मतलब ये नहीं कि आ, मतलब बिल्कुल स्त्री का व्यवहार कर रहे हैं, मतलब यह है कि सॉफ्ट स्पोकन होते हैं, थोड़े धैर्यवान होते हैं, चीजों को सुनने वाले होते हैं, एकदम भड़कने वाले लोग नहीं होते। ये इसके अंदर होता है। और राशि वालों की तरह या और लगन वालों की तरह इनके अंदर भी कुछ पॉजिटिव ट्रेट्स हैं, कुछ नेगेटिव लोअर ट्रेट्स हैं। पॉजिटिव ट्रेट्स में के जो हायर स्ट्रेंथ क्या है या इनकी लोअर स्ट्रेंथ क्या है, वो भी इनमें भी होता है। कंपैशनेट होते हैं, बहुत दयालु होते हैं ये लोग। रिलीजियस होते हैं, बड़े धार्मिक होते हैं। जो मीन लगन वाले या मीन राशि वाले लोग हैं बड़े धार्मिक होते हैं। गॉड फियरिंग होते हैं, भगवान से डरने वाले होते हैं, भगवान की पूजा करने वाले होते हैं, रिलीजियस होते हैं, बहुत धार्मिक हुए, ये इनमें चीज रहती है। कलात्मक होते हैं, आर्टिस्टिक होते हैं, मतलब इनको कला पसंद होती है। सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार रहता है इनका, जिसके साथ भी रहेगा सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार इनका रहेगा। बहुत ग्रहणशील होते हैं, चीजों को बहुत जल्दी ग्रहण कर लेते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं इनके अंदर आती।
और एक चीज और भी है कि आसानी से अन्य लोगों से या आसपास की स्थिति से ये लोग प्रभावित हो जाते हैं। ये भी इनके अंदर एक हाई स्ट्रेंथ है। हालांकि you can say कि ये लोअर स्ट्रेंथ भी हो सकती है कि बहुत जल्दी आसानी से आसपास की स्थिति से ये लोग प्रभावित होते हैं, लेकिन फिर भी ये हायर स्ट्रेंथ में इनकी मानी जाती है। पत्नी और भाग्य से संतुष्ट रहते हैं, कोई इनमें दिक्कत नहीं होती। पत्नी के साथ भी इनके रिलेशंस बहुत अच्छे रहते हैं और भाग्य से जैसा भी इनका भाग्य है उससे ये संतुष्ट होते हैं। परिवर्तन और यात्रा के लिए हमेशा इच्छुक रहते हैं ये, कहीं या घूमने जाना हो या कहीं परिवर्तन करना हो किसी चीज में भी, तो उसके लिए बहुत इच्छुक रहते हैं। शर्मीले होते हैं, भावनात्मक और मानसिक स्वभाव इनका थोड़ा शर्मीला होता है। मेहमान नवाजी इनकी बहुत अच्छी होती है, इनके घर जाओ तो बड़ी खातिरदारी करते हैं, अपने दुश्मनों पर काबू पाने वाले होते हैं और शिष्टाचार काफी निभाते हैं, बहुत शिष्टाचार निभाते हैं, इनके अंदर ये खास बात होती है। लेकिन जैसे कि इनके अंदर हायर स्ट्रेंथ है, वैसे ही इनके अंदर कुछ थोड़ी लोअर स्ट्रेंथ भी है जो थोड़ी ध्यान रखने वाली होती है कि सुपरस्टिशियस होते हैं, क्योंकि धार्मिक ज्यादा हो गए तो वो थोड़ी धार्मिकता से अंधविश्वास बढ़ जाता है इनका, तो अंधविश्वासी होते हैं, वहमी होते हैं, इनडिसिसिव होते हैं। इनडिसिसिव मतलब डिसीजन लेने में इनको टाइम लगता है। वो बताया भी आपको कि ड्यूअल राशि है, द्विस्वभाव राशि है, उनको डिसीजन लेने में टाइम लगता है, तो ये इनडिसिसिव होते हैं, जल्दी निर्णय नहीं ले पाते, तो सक्षम नहीं होते जल्दी निर्णय में, थोड़ा टाइम लगाते हैं। इनसे कोई चीज बोलो तो थोड़ा टाइम लगाएंगे, उसके प्रोस एंड कॉन्स बहुत सोचते हैं। आसानी से भटक जाते हैं क्योंकि आसानी से प्रभावित हो जाते हैं। पीछे मैंने लिखा था इसके अंदर, तो आसानी से भटक भी जाते हैं ये। वही हायर स्ट्रेंथ इनकी लोअर स्ट्रेंथ में चेंज हो जाती है। थोड़ी इच्छा शक्ति कमजोर होती है, स्ट्रांग will power नहीं होती इनकी इतनी बहुत ज्यादा, वो थोड़ी उसको स्ट्रांग करना है, उसको स्ट्रांग बनाना है, तो ये बहुत बढ़िया लोग बन सकते हैं। थोड़ा कम आत्मविश्वास होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस के अंदर थोड़ी कमी रहती है इन लोगों में, डरपोक होते हैं थोड़े, ये प्रॉब्लम होती है। खर्च करने में मितव्ययी होते हैं, यानी खर्च नहीं करना चाहते, बहुत कंजूस होते हैं खर्च करने में। अच्छी बात है, पैसा बचाते हैं काफी अच्छा, लेकिन कई कई बार अपनी चीजों से या अपनी इच्छाओं से ये एडजस्ट भी कर लेते हैं, क्योंकि खर्च करने में ये कंजूस होते हैं, घबराए हुए से रहते हैं, भ्रमित से रहते हैं, थोड़ा ड्यूअल माइंडेड हैं, महत्वाकांक्षी हो, मतलब दूसरों पर अधिकार का प्रयोग करने के लिए महत्वाकांक्षी, हर चीज के लिए खुद को दोष दे देते हैं, दूसरों की समस्या से भावनात्मक रूप से जुड़ जाते हैं, अगर कोई दूसरा परेशान है तो जुड़ जाते हैं और उससे बेचैन हो जाते हैं। तो अब ये इनकी हायर स्ट्रेंथ कहिए चाहे इनकी ये लोअर स्ट्रेंथ कहिए, लेकिन है कि दूसरों की समस्या को देखकर ये लोग उनसे जुड़ जाते हैं। तो ये पांच छह चीजें हैं कि थोड़ा अंधविश्वास, डिसीजन मेकिंग थोड़ा इंप्रूव कर लें, सेल्फ कॉन्फिडेंस थोड़ा इंप्रूव कर लें, तो बहुत अच्छे इंसान ये लोग होते हैं मीन लगन वाले। बाकी तो उनके सब अच्छाइयां अच्छाइयां हैं, ऐसी कोई बात नहीं। आगे चलते हैं। इनके बारे में शास्त्रों में एक श्लोक है जिसमें लिखते हैं, मीन लगन धनी मानी विनीतश्चय भोगी बहुगुण कुशल सृष्टि मानस है, पितृमात्र सुराचार्य गुरु भक्ति युधो आधार शास्त्र कलादरत्वो नर। यानी मीन लगन में उत्पन्न जातक मान प्रतिष्ठा धनी मानी धन संपदा से युक्त, विनीतश्चय बहुत ही विनीत टाइप के, धर्म, धर्माली टाइप, दरियालु टाइप के होते हैं, विनम्र होते हैं, स्वभाव से स्वभाव उनका बहुत विनम्र होता है, हंसमुख होते हैं, गुणवान होते हैं, इनमें खास बात होती है। माता पिता के भक्त होते हैं, पितृमातृ सुराचार्य, ये इनके अंदर अच्छी रहती है। गुरुओं के प्रति श्रद्धा भाव रखने वाले होते हैं। गुरु भक्ति युतो उदार शास्त्र कलादरत्वो नर। मन बहुत भटकता है इनका, भटकाव ज्यादा होने से उस स्टेट तक नहीं पहुंच पाते जिसके वो हकदार हैं। ये इनमें खास बात रहती है, ये वर्णन इसके अंदर दिया हुआ है। दिल के साफ होते हैं, सच बोलने वाले होते हैं, वाणी कड़वी होने से नुकसान थोड़ा हो जाता है। ज्ञान है, बुद्धि है, पर मन भटकाव होने से थोड़ा लक्ष्य पे नहीं पहुंच पाते ये। तो इनको ये एक थोड़ा करना है कि अपने आप को कैसे कंसंट्रेट करें। अपने आप को अगर ये कंसंट्रेट कर लेते हैं तो बहुत अच्छे इंसान बन जाते हैं। थोड़ी विल पावर इंक्रीज कर लें, थोड़ा सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज करें और थोड़ा अपने आप को कंसंट्रेट कर लें। मेहमान नवाज तो बहुत होते हैं, ये तो मैंने पढ़ा पीछे भी देखा है, बातचीत में समझदार होते हैं। इनके साथ कोई बुराई भी करे तब भी ये उसकी भलाई करते हैं। पारिवारिक जीवन सुखी होता है इनका। धन बहुत आता है पर बहुत टिकता नहीं है, ये थोड़ी सी इनके साथ दिक्कत रहती है। तो ये थे मीन लगन के बारे में सारी चीजें जो आपको मैंने बताई। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, मोटिवेशन बढ़ता है, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग नया बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसके अंदर एडवांस astrology पढ़ाएंगे। जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और उसके अलावा एक कुंडली प्रैक्टिस की क्लास हमारी चलती है एवरी सैटरडे, जो लोग अटेंड करना चाहते हैं उसको भी अटेंड कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। नमस्कार।